दोस्तों, धनतेरस का त्यौहार धन की कमी को दूर करने वाला और धन समृद्धि प्रदान करने वाला त्यौहार है। दिवाली की शुरुआत धनतेरस के पर्व से ही हो जाती है। कहते हैं इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा का विशेष महत्व होता है। साथ ही इस दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर की भी पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस दिन समुद्र मंथन के दौरान भगवान धन्वंतरी हाथ में कलश लेकर प्रकट हुए थे। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन धनतेरस का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन शुभ मुहूर्त में लोग सोना, चांदी, बर्तन और विभिन्न आभूषण आदि खरीदते हैं। कहते हैं कि इस दिन जो कुछ भी खरीदा जाता है उसमें तेरह गुना की वृद्धि होती है। ठीक इसी प्रकार इस दिन किए गए उपायों में भी कई गुना लाभ मिलता है। इस दिन किए गए उपाय जल्द ही कारगर होते हैं। दोस्तों, यदि आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं या आपके पास पैसा टिकता नहीं है तो आप धनतेरस के दिन ये उपाय अवश्य करें। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आप धनतेरस की शाम को अपने घर के ईशान कोण या फिर उत्तर दिशा में एक लकड़ी की चौकी रखें और उसे गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। उसके ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछा लें। इसके बाद आप चावल से अष्टदल कमल बना लें। इसके बाद आप एक घी का दीपक जलाएं। ध्यान रखें कि आप बाती रुई की ना लें। आप रुई के स्थान पर लाल रंग की मौली का इस्तेमाल करें, क्योंकि माता लक्ष्मी को मौली की बाती बेहद ही प्रिय है। और साथ ही दीपक में आप थोड़ा सा केसर भी डाल दें। इसके बाद आप माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए दीप प्रज्वलित कर दें। इस उपाय को करने से आपके घर में बरकत होना शुरू हो जाएगी। साथ ही माँ लक्ष्मी का स्थायी वास आपके घर में होगा। इसके अलावा निर्धनता दूर करने के लिए आप धनतेरस की शाम को अपने पूजा घर में एक अखंड दीपक जला सकते हैं। अगर हो सके तो आप ये दीपक दिवाली तक जरूर जलाएं, या अगर आप भैया दूज तक अखंड दीपक जला सकते हैं तो ये और भी अच्छा रहेगा। अगर इतने दिन तक पॉसिबल ना हो तो सिर्फ आप धनतेरस के दिन अखंड दीपक अवश्य जलाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपके घर में जरूर आएंगी और आपके ऊपर धन की वर्षा अवश्य करेंगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।